नमस्कार, आप देख रहे हैं V Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर। दुमका के इंडोर स्टेडियम में 24 सितंबर को राष्ट्रीय महिला आयोग की ओर से महिला जन सुनवाई आयोजित की गई। दुमका, पाकुड़, साहेबगंज और गोड्डा इन चार जिलों में पूर्व दर्ज शिकायतों के लिए इस जन सुनवाई में जिन कुल 30 मामलों की सुनवाई की गई, उनमें से अधिकांश मामले गंभीर अपराध से संबंधित थे। आयोग द्वारा आयोजित इस जन सुनवाई में जहां पीड़िताओं के संबंधित अनुसंधानकर्ता पुलिसकर्मी खुद के संलिप्त होने की आशंका से पहले ही बड़े आराम से अपनी सफाई देते नजर आए, वहीं राष्ट्रीय महिला आयोग से मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित ममता कुमारी ने दोषी पुलिसकर्मियों को डांट फटकार तो लगाई, परंतु सुनवाई में पहुंची पीड़ित महिलाओं ने इस पूरे कार्यक्रम को मात्र एक औपचारिकता के रूप में महसूस किया। चार जिलों के सभी थानों से पहुंचे थाना प्रभारियों ने दुमका जिले के सरैयाहाट थाना के खराब रवैये को राष्ट्रीय महिला आयोग की मंचासीन महोदया ने पीड़िताओं को न्याय नहीं मिल पाने का मुख्य कारण माना। झारखंड की उपराजधानी माने जाने वाले दुमका नगर के पुलिस की असंवेदनशीलता को भी राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा स्पष्ट आंका गया, जिसमें अपराधियों से परेशान एक आदिवासी महिला मुखिया ने भी खुद के ऊपर हुए जुल्म को सभी के बीच बताया। कई महिलाओं ने खुद के ऊपर हुए अत्याचार को रो रो कर जाहिर की, तो कुछ नई शिकायतकर्ता महिला को शिकायती आवेदन देना अच्छा नहीं लगा। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो यह कहना अनुचित नहीं होगा कि जिस राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा वर्षों से बंद पड़े झारखंड राज्य महिला आयोग का पुनर्गठन और क्रियान्वयन नहीं कराया जा सका, उस राष्ट्रीय स्तर के महिला आयोग के द्वारा झारखंड की पीड़ित महिलाओं को न्याय दिलाना कितना संभव हो पाएगा। ये तो चार जिलों के सिमटे और अंडर प्रोसेस कहकर रखे गए कुल तीस मामलों को ससमय निष्पादन ही तय कर सकता है। दुमका इंडोर स्टेडियम में राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा संचालित महिला जन सुनवाई में आयोग के निष्पादनकर्ता के साथ साथ व्यवहार न्यायालय दुमका के लीगल टीम के अधिवक्ता श्रीमती किरण तिवारी, अनिता कुमारी, एडवोकेट विद्यापति झा और सामुएल सोरेन उपस्थित थे।